तो मैं हूं राम और आपका हमारे इस चैनल में स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं अपने स्मार्ट एलईडी टीवी में किसी भी ऐप को download कैसे करते हैं प्ले स्टोर से। जी हां दोस्तों, यदि आप लोग को नहीं पता है कि किसी भी ब्रांड के स्मार्ट led tv में या फिर android tv me app को कैसे download किया जाता है, तो इस वीडियो को ध्यान से देखते, देखते रहिए। और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर इस तरह के वीडियो मिलते रहते हैं। तो आइए शुरू करते हैं और जानते हैं कि ऐप कैसे download किया जाता है।
दोस्तों, अपने स्मार्ट led tv में किसी भी ऐप को download करने के लिए सबसे पहले हमारे स्मार्ट led tv में प्ले स्टोर होना चाहिए। आप लोग को पता है प्ले स्टोर से ही ऐप download किया जा सकता है। दूसरा भी तरीका है कि हम अपने फाइल मैनेजर से भी ऐप को download कर सकते हैं, लेकिन इस वीडियो में हम प्ले स्टोर से ऐप को download करना सीखेंगे। तो आप अपने रिमोट से जो मेनू है, मेनू बटन को प्रेस करेंगे तो आपके सामने जो स्मार्ट led tv है उसमें कुछ इस तरह का पैच वॉल आ जाएगा, यानी कि सारे अब इस तरीके से कुछ आइकॉन आ जाते हैं। तो यहाँ पर पैच वॉल पर आपको इस तरह से ये जो रिमोट का बटन है इसको करना है और यहाँ पर साइड में आना है ये प्ले स्टोर पर, प्ले गूगल प्ले स्टोर को यहाँ पर क्लिक करना है। अगर आपके सामने यहाँ पर टीवी में गूगल प्ले स्टोर नहीं दिखाई दे रहा है तो आपको इस साइड में आना है और इस प्ले ये जो प्लस वाला आइकन है इस पर हम क्लिक करेंगे तो आपके टीवी में जो प्ले जो गूगल प्ले स्टोर है वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा। तो आप यहाँ से भी कर सकते हैं। जैसे कि नीचे की साइड में देखिए यहाँ पर प्ले गेम है, तो हम इस पर ओके करेंगे तो ये प्ले गेम यहाँ पर आ जाएगा। इसी तरीके से अगर आपके स्मार्ट led tv में गूगल प्ले स्टोर नहीं दिख रहा है तो आप यहाँ पर प्लस वाले आइकन पर जाकर ला सकते हैं, यानी कि अपने स्मार्ट led tv में गूगल प्ले स्टोर को यहाँ से ला सकते हैं। तो यहाँ पर बैक जाएंगे और गूगल प्ले स्टोर को ओपन करेंगे, यानी इस पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो हमारे हमारे जो स्मार्ट led tv है उसमें गूगल प्ले स्टोर ओपन हो जाएगा। देखिए ये गूगल प्ले स्टोर ओपन हो गया है। अब हमें गूगल प्ले स्टोर से ऐप को download करना है तो हम क्या करेंगे, देखिए हमें यहाँ पर सामने ही देखिए कई सारे ऐप यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। नीचे की साइड में हम ऊपर नीचे करके देख सकते हैं, ठीक है। तो हम हमें जो है यहाँ पर ऐप download करना है तो हम यहाँ पर किसी भी ऐप को download कर सकते हैं। ऊपर सर्च आइकॉन भी है तो हम उधर जो है सर्च आइकन पर जाकर हम यहाँ पर ओके करके सर्च भी कर सकते हैं, जो ऐप हमें चाहिए उसको download कर सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल इसमें मैं किसी एक ऐप का एग्जाम्पल देकर मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर कोई ऐप में यहाँ पर देखिए ये जो सेंड फाइल टू टीवी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ऐप है। किसी भी ऐप, किसी भी मतलब फाइल को आप अपने मोबाइल फ़ोन से यहाँ पर टीवी में सेंड कर सकते हैं। तो ये ऐप इंपॉर्टेंट है, मैं इसी को क्लिक करता हूँ। इस ऐप को क्लिक करता हूँ तो ये send to file to TV, send file to TV ये वाला जो ऐप है यहाँ पर ओपन आ गया है और यहाँ पर इंस्टॉल आ गया है, यानी कि ये ऐप मेरे टीवी में पहले से ही इंस्टॉल है, कोई दिक्कत नहीं है। हम इसको बैक कर देते हैं और किसी दूसरे ऐप को करते हैं। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर एम एक्स प्लेयर वगैरह है, यहाँ पर डिज्नी प्लस हॉटस्टार पे है। तो यहाँ पर एम एक्स प्लेयर पर ओके करेंगे तो ये जो ऐप है देखते हैं ये हमारे टीवी में है कि नहीं, ये हमारे टीवी में नहीं है। तो इस ऐप पर जो इंस्टॉल बटन है उस इंस्टॉल बटन पर ओके करेंगे। जैसे ओके करेंगे तो यहाँ पर एम एक्स प्लेयर ऐप है वो यहाँ पर download होना शुरू हो गया है। वहाँ पर पेंडिंग बता रहा है, तो पेंडिंग बता रहा है तो कोई भी घबराने की जरूरत नहीं है।
क्योंकि कई बार हमारे जो जो इंटरनेट होता है, जो हमारे वाईफाई का इंटरनेट होता है वो स्लो होता है, तो उसमें वो पेंडिंग बता रहा होता है, धीरे धीरे वो स्टार्ट होगा, download होना शुरू हो जाएगा। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर आठ परसेंट download हो चुका है, तो ये धीरे धीरे हमारा जो ऐप है वो download होना हो जाएगा और यहाँ पर सौ परसेंट तक चला जाएगा। तो जब सौ परसेंट हो जाएगा तब ये ऐप हमारे टीवी में इंस्टॉल हो चुका होगा, उसके बाद ही हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पर देखिए बानवे परसेंट ये जो ऐप है वो हमारे टीवी में download हो चुका है। download होने के बाद ये इंस्टॉल भी हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको पता नहीं है मोबाइल से अपने स्मार्ट एलईडी टीवी में यूट्यूब कैसे चलाते हैं, तो यहाँ पर आई बटन पर लिंक है, उस पर क्लिक करके आप लोग देख लीजिएगा कि कैसे यूट्यूब को टीवी में चलाया जाता है। तो यहाँ देखिए ये जो ऐप है वो हमारे टीवी में download हो चुका है। अब ये इंस्टॉल हो रहा है ऑटोमेटिक, आपको कुछ नहीं करना है, ये कुछ ही देर में इंस्टॉल भी हो जाएगा। तो आपको सिर्फ इसको यूज करना है, यानी कि आपको सिर्फ एक बार आपको इंस्टॉल बटन पर क्लिक कर देना है। ये ऐप आपके स्मार्ट एलईडी टीवी में download हो जाएगा और इंस्टॉल भी हो जाएगा, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। सो दोस्तों देखिए ये एम एक्स प्लेयर ऐप यहाँ पर download हो चुका है, इंस्टॉल भी हो चुका है। देखिए अनइंस्टॉल का ऑप्शन आ रहा है, हम चाहें तो इसको अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं, लेकिन हम इसको ओपन करेंगे। ओपन करेंगे तो एम एक्स प्लेयर जो ऐप है वो कुछ इस तरीके से ओपन होगा। और इसी तरीके से आप किसी भी ऐप को अपने स्मार्ट एलईडी टीवी में download और इंस्टॉल कर सकते हैं।